सबसे ताकतवर मुस्लिम मूलक सौधी अरब ने चीन के उईगर मुसलिमों के पकस में खड़ा होने से आजसाप इंकार कर दिया सुधी प्रिंस सलमान ने चीन के राष्ट पती सीद जिनपिंग से हालिया मुलाकात के बाद कहा है कि उई गर मुसलिमों का मसला चीन का आंत्रिक मामला है अपनी राष्ट सुरक्षा को पुक्ता करने का हक हर देश को है मज़ेगी बात यह है कि तुरकी राष्ट पती रेसपतयव एर्दोगन ने भी अब इस मामले में चुपी सादली है पर भारत में चुप चाप कोई काम नहीं होता यहां राष्टित के मुद्धों को भी अभी व्यक्ति से जोड़कर उस पर खूब ठुमके मटकाने की प्रमपरा है जब मुसलिम देशी किसी अन्न मुलकों के मुसलिमों के सुधार पर आपत्ती नहीं कर रहे हैं तो भारत के ठंगे बाज क्यों ठेंगा दिखा रहे हैं मतलब इस देश में सीर के पके बाल दिखा कर और मुँपर करीम पोंटर लगा कर मानवादी कार के पैरों की भरमार हो रही है दरसल इस वक्त डिटेंशन सेंटर को लेकर जो हल्ला मचाया जा रहा है उसमें राजनितिक गुंजाइस देखी जा रही है 22 दिसंबर को रामलिला मैदान में भारत के परधान मंतरी निरेंदर मोधी ने कहा है कि देश में कहीं डिटेंशन सेंटर नहीं है उन्होंने तीन बार कहा है कि यह जूट है पर अकिकत यह है कि उन्होंने खुद जूट बोला है साथ उनको कांग्रेस द्वारा इस्थापित डिटेंशन सेंटर की जानकारी नहीं रही होगी या फिर उन्होंने कांग्रेस को बचाने का काब किया है डिटेंशन सेंटर बनाने का निर्देश वरस 2009 और 2012 में ततकालीन काग्रेश सरकार नहीं दिया था इसके बादी वरस 2011 में असम में 3 डिटेंशन सेंटर बना दिये गई जो अगस 2016 में 6 सेंटर तक हो गए यानि इस वक्त असम में 6 डिटेंशन सेंटर है इन डिटेंशन सेंटर में 28 नवंबर 2019 तक 970 लोग रह रहे थी इसके अलावा करनाटक में भी एक डिटेंशन सेंटर बन रहा है असम के डिटेंशन सेंटर में रखे गए लोगों में से अब तक 28 लोग उपर पहुँच चुके हैं दरसल डिटेंशन सेंटर का ख्याल आते ही लोगों के दिमाग में चीन दुआरा उईगरों को बंदक बना कर रखे गई डिटेंशन सेंटर की छवी बन जाती है जबकि भारत के डिटेंशन सेंटर ऐसे नहीं है चीन में मानवा दिकारों के मुद्द पर कोई उचल कूद नहीं करता है भारत में इस्ति इसके ठीक उलट है या तो एडवाज में क्रीम पाउडर तैयार रहता है भारत में डिटेंशन सेंटर की शुरुवात वरस 2009 में कांगरेश सरकार ने इसलिए की थी ताकि अवैद परवाशियों को पहचान कर उन्हें हिरासत के लिए डिटेंशन सेंटर में भेज दिया जाए हलाकि कांगरेश सरकार ने ये अधिकार राज्य सरकारों को हस्तांतरित कर दिया था ये अवैद परवाशी तब तक डिटेंशन सेंटर में रहने थी जबकि उनकी राष्टिता की पैचान करके उन्हें परत्यार उपित नहीं कर दिया जाता लेकिन कांग्रेस कारिकाल में ही इन डिटेंशन सेंटरों का उप्योग अवैद प्रवाश्यों की बुद्धी ठीक किये जाने के लिए किया जाने लगा कांग्रेस सरकार के कारिकाल में ही केंदर राज्यों को और केंदर साशित परदेशों को मोडल डिटेंशन सेंटर और होल्डिंग सेंटरों के सम्मद में निया मावली राज्यों को भेजतर रहा है के अंदर ने बार बार राज्यों को डिटेंशन सेंटर इस्थापित करने के निर्देश भी भेजे हैं वैसे इस वक्त भारत में जिस परकार चरंपत बढ़ रहा है उसने डिटेंशन सेंटर की जरूर्ट बढ़ा दी है वर्तमान में जो डिटेंशन सेंटर काम कर रहे हैं उसके परतेक सेल में 8-10 लोग रखे जा रहे हैं जिनमें उनको चरपत से दूर करने की सिक्सद दी जाती है हाला कि चीन के पुकाबले भारत के डिटेंशन सेंटर मानवाधिकारों के परती बहुत गंबीर है यहां किसी की पूजा पदिती को नहीं बदला जाता बलकि उनको वैद्जानी का आदार पर सिक्सद दी जाती है भारत सरकार इस वक्त कुछ भी कही लेकिन नागरिकता संसोधन कानूड के बाद विशेश समुदाय ने जिस प्रकार उचलकूद की है उसने सरकार की चिंता जरूर बढ़ाई है इस घटना से साबित हुआ है कि भारत का विशेश समुदाय देश विरोध और कट्रपद की तरफ बढ़ रहा है जिसका खाम्याजा आने वाले वक्त में भारत को भुगतना पढ़ सकता है ऐसे में डिटेंशन सेंटर की कमी अवेश्य मैसूस की जा रही है डिटेंशन सेंटर मुसलिम वर्क के लिए फायदय की बात हो सकती है इनमें डालकर इने वेवसाइप प्रशिक्षन देकर गरीबी और चर्मपत से दूर किया जा सकता है उत्तर प्रदेश की योगी सरकार भी अब हर जिले में ऐसे डिटेंशन सेंटर बनाने पर विचार कर रही है क्योंकि देश में सबसे बड़ी मुसलिम आबादी उत्तर प्रदेश में ही रहती है इसी प्रदेश से सबसे जादा मुसलिम की निकले है ऐसे में योगी सरकार इस मुद्दे पर कहीं अधिक गंभीर न जराती है पर चूकी अभी तक यह रज्ज सरकारों के अधिकार में है कि वे डिटेंशन सेंटर पर एक्षन ले इसलिए केंदर सरकार के हाथ बंदे हुए है लेकिन भीतर खाने अब ऐसी भी आवाज उठ रही है कि केंदर सरकार कांग्रेश के पूर्बनियम को पलट कर डिटेंशन सेंटर की जिम्मेदारी अपने अधिकार में ले सकती है सरकार के ऐसा करने से डिटेंशन सेंटर में मौजूद चरम पंथियों को अधिक मदद मिल पाएगी आप मित्रों से अनुरोद है कि डिटेंशन सेंटर के विशे में कमेंट करके अवश्य से बताए कि यह होने चाहिए अथवर नहीं होने चाहिए तो क्यों होने चाहिए नहीं होने चाहिए तो उसका कारण भी अवश्य बताए इससे देश को नफे नुक्सान के बारे में भी अपने विजार अवश्य रखे इसी के साथ अनुमती दोस्तों जै जवान जै की साथ जै ही दन्यमात्रम